कि यह वेलकम बाग तूदर चैनल वे हूं आपका दोस्त और वोस्ट पेस और आज किस वीडियो में हम देख रहे होंगे अपने लेक्चर नंबर नाइंथ को क्लाइंट साथ डिस्क्रिप्टिंग के लिए जहां पर बहुत इंपॉर्टन कॉंसेट पढ़ेंगे और यह हमारे फर्स्ट चाप्टर का लास्ट टॉपिक होगा सबसे पहले टॉपिक होगा ब्रेक एंड कंटीन्यू के बारे में जो कि लूबिंग से रिलेटेट जब हम एक लूप को यूज करते चाहे हो वाइल लूप हो डूप हो या फॉल लूप हो जो अपने लास्ट लिग्चर में लूप को यूज करते हैं क्लाइंट्य इस सरे लेक किया डियूल है आपको आपको ब्रेक और कंटीन्यू की जरूरत बढ़ती है बहुत सारे टाइम पर उसके पर हम देखेंगे इंटर एक्टिव बॉक्स के बारे में अलवक्ष क्या होता है रौंट बोक्स किया होता और कन्फर्म बोक्स हुआप us outside कॉंसेप्ट को लिया इसके बाद हम नेक्स चाप्टर को स्टार्ट कर रहे होंगे उसके बाद थर दिन पूर दिन फिप इस तरीके से पूरे स्टार्ट करने से पहले एक चोड़ी से इस इंफ्रमेशन कि हम लोग क्लाइं सार डिक स्कुपटर करने उस वर्कशोप की जो लिंक एक फ्रम है मैं चोड़ाव बन्यास ऑस फॉर्म के लिए आपको उस इव्यंट में आने के लिए दो दमें आने क्लिए आपको याख को सिंपली नीचे फॉर्म पे अपनी डेटा को करना हमारी टीम आप से कॉंटाट कर लेगी अब आपने आज के लेक्शर के लिए बेसिकली ब्रेक यह ब्रेक और कर गिन्यू हमारे पस दो स्टेट्मेंट्स ऐसे आते दो कमांड ऐसे होते जो कि हम बस लूप के ताइम पर यूस कर रहे होते हैं जैनुरली हम इसको लूपिं ब्रेक लगा है किसी भी specific condition पर लगा है तो वहां से आप लूप के बाहर आजाएंगे मतलब वहां से हम उस particular जिस भी लूप में होंगे उस से लोग बाहर आ जाएगे ब्रेक का यूज आपने switch case में भी किया हो, switch case में भी same situation होता था, अगर हमारे पास multiple case है, case 1, case 2, case 3, case 4, multiple case हैं, और अगर कोई case satisfy होता है, तो हम आपे break कर दे लिए, ताकि दूसरे cases को हम check ना करें, ठीक है, suppose for हमारे पास 4 case है, जैसे मैं switch case में किया था, if we are having 4 case, case 1, case 2, case 3, और case 4, ठीक है, अगर आपका पहला case satisfied हो जाता है, तो हमें दूसरे case को check करने की कोई भी जरूरत नहीं होती है, ठीक है, वो हमारे time का waste होगा, time complexity को बढ़ाएगा, अगर आपका पहला case ही satisfy हो चुका है, तो हमें बागी की case को execute करने की जरूरत ही नहीं है, तो हम लोग क्या करत होगा, जो भी case satisfy करेगा result को, वहां से हम break हो जाएगे, लूप से बाहर रिकल जाएगे, ताकि जो unnecessary execution है, unnecessary हमारा जो program run करेगा, वो ना करेगे, इसी तरीके से हम break को loop में भी use करते हैं, लूप कम लोग किस तरीके से use करते हैं, सपोस्पर आपने लूप चलाया है, आपको print कर करना है, और आपने लूप चलाया है, for loop, i equals to zero, i less than 10, i plus plus, कुछ इस तरीके क्या loop चलाया है, ठीक है, तो यह क्या होगा, यह आपकी result को print कर देगा, document.write i, यह आपकी 1 से लेकर 10 की values को print कर रहा होगा, अगर इसमें आपने break use किया, अगर आप चाहते हैं, कि एक specific condition पे, हमारा loop बाहर निकल जाया, suppose करो, आप चाहते हैं कि 1, 2, 3, 4, 5, तक ही execute करा है, उसके बद हमारा loop बाहर निकल जाया, तो आप क्या करते हैं, आप यहाँ पर specific condition का use कर सकते हैं, आप कोई भी condition का use कर सकते हैं, completely आपके उपर depend करता है, suppose करो, मैंने ऐसा किया, कि मुझे 5 के बाद loop से करना है, ठीक है, तो मैं डालूँगा, i equals to equals to 5, अगर if i की value 5 है, अगर i की value 5 है, तो क्या करो, print कर दो document.write 5 को, और यहाँ पर break tag को मिलागा, तो जैसे ही यह i की value 5 होगी, उसी time पर यह break tag आगा, जैसे ही break tag हमारे program को मिलेगा, अमारा program इस loop से बाहर निकल जाएगा, ठीक है, अग एक सवाल और आपके जहन में आता होगा, कि अगर हमें 5 तक ही loop पो चलाना था, तो हमने फिर 5 तक का ही loop क्यों नहीं लिया, हम यहाँ पर i less than 10 के जगा, i less than 5 भी तो लिख सकते थे, तो हमारा loop 5 तक ही चलता, 1, 2, 3, 4, 5, but यह एक static programming, जहाँ पर हम लोग अपने खुद स यहाँ पर 8 भी दे सकता, तो इस दौरान आपको एक specific condition लगाने पड़ती है, तो वहाँ पर ब्रेक का यूज करते हैं, आपको नहीं पता कि यूजर कौन सा choice लेने वाला है, तो आपको यूजर लेने वाला है, तो आपको 1 पर ब्रेक लगाना है, 1, 2, 3, 4, यूजर कोई भी चालता है, यूजर कोई भी नमबर को प्रेंट कर सकता, यूजर किसी भी टाइप की input दे सकता, उसके लिए मूँ ब्रेक टाग का यूज करते हैं, अगर आपको लूप से बाहर निकलना है, तो आप ब्रेक टाग का यूज करते हैं, सपोस्कोर आपको आपको नमबर एंड में हमने यूजर से वैल्यू ले ली इस प्रॉंट के बार में आपको आगे बताओंगा बड़ इस प्रॉंट में हमने एक यूजर से वैल्यू ले ठीक है हम ही चाहते कि इन वन से लेकर 10 तक में अगर यह इलेमंट मिल गया search कर लिया तो लूप से बाहर निकाज जाओ बिकल उसके बाद लूप को continue बने का मतलब नहीं बनता रही अगर suppose को यूजर ने 3 दिया तो हमें बाकी के लूप को चलाने का को मतलब ही नहीं बनता रही बाकी का जो 7 iterations होगा उससे हमारी time बस waste होगे और कुछ नहीं होगा तो हम लोग यहां पर क्या करते हैं यहां पर condition लगाते हैं ठीक है if i i क्या हमारा जो लूप चल रहा है iterations 0 1 2 3 4 हम यह चेक करें कि n जो है वो जहां पर भी हमें नंबर मिल जाए उसके बाद लूप को break कर दो if i equals to equals to n i की value जैसे ही n होती है n मतलब यह हमारा यूजर सब्सक्राइब यूजर ने दिया value 4 ठीक है तो i की value जैसे ही 4 होगी ठीक है यहां पर हमने print कर दी है document.write element found जो भी message आपको print करना आपको index position देना आप index position भी दे सकते हो element found at position आई जो भी हमने print कर वो यहां पर देख जाए ठीक है उसके बाद अगर हमने break नहीं किया तो क्या होगा complete loop चलेगा 1 2 से 4 तक आएगा फोर्टा को element मिल गया उसके बावजूद भी यह loop 10 तक चल रहा होगा क्योंकि हमने इस loop को termination condition लगाया है 10 अगर आप यहां पर 10 लगा होगे तो इसका termination condition 10 है मतलब ही 10 तक loop चलते रहेगा बट अगर हम अपना वक्त को बचाना तो हम क्या करते हैं जैसे element यह पर मिलेगा वहाँ पर ब्रेक लगा दिया तो ब्रेक लगा किसे क्या हुआ कि जैसे इसको यह इलमेंट मिला यह लूप से बाहर आगया तो हमारा लूप चला फॉर्ट तर उसके बाद हम इस लूप से बाहर निकल जाएंगे यह बेनिफिट होता है हमारे ब्रेक टाग का जब भी आप किसी ब्रेक टाग को यूज करते तो यह बेनिफिट होता है ठीक है मैंने पास कम्क्लीट स्लेबर्स हैं यहां पर अभी कि अगर कोई टॉपिक मिस नहीं होना हो तो इस तरीके से हम लोग ब्रेक टाग को यूज करते हैं ब्रेक टाग का मतलता सिंपली आप लूप से बाहर निकल जाओंगे ठीक है बहुत सा इस अरे में सर्च करना यह नंबर को तो आप वहां पे यूजर से निफिट लेंगी वह कौन सा नंबर सर्च करना चाहता है तो वहां पर ब्रेक टाग का यूज करना पर एकर ब्रेक हमारी अननेसेसरी एक्जिकूशन को बजाता है अगर आपसे कुछ सवाल पुछ है कि वह is the role of break tag what is the use of break tag तो आप इसा वोज़ता है ब्रेक्टाइग इस तो प्रेवेंट अननिसेसरी एक्जेक्यूशन हमारी टाइम को सेव करता है ठीक है अननिसेसरी एक्जेक्यूशन नहीं होने देता है यह ब्रेक्टाइग हमारा ओके इसकी बाद हमारे पास एक दूसरा स्टेटमेंट आता है जो कि लूप में हम यूज करते जर्रला इता है इसेप्यान करते हैं शो जो आपका लूप चल रहा है 1 से लेकर एंड तक 1 to end जो लूप हमने चलाया तो जो हमने decide कहा थे कि 1 to end लूप हमारा चलेगा उसको हम continue कमांड से continue रखते हैं कभी भी उसको रोकते नहीं है बस continue कमांड का यह काम होता है कि continue से हम किसी भी element को या किसी भी object को skip कर सकते हैं ठीक है सब्सक्रों आप लूप चला गए ठीक है आप लूप चला रहें वन से लेकर 10 तर और आप किसी भी iteration को किसी भी value को skip करना चाहते हैं कि आप चाहते हैं कि 5 की value महां पे नहीं दिखे तो आप उसको skip कर देंगे वह आप continue से कर सकते सब्सक्रों मैं लूप चला एक लिए लेकर 10 तर ठीक और मैं चाहता हूं 5 की वालों skip हो तो मैं क्या करूंगा if i equals to equals to five अगर i की value 5 हो तो क्या करो continue मतलब यह जो element है यह क्या करेगा i की value जैसे 5 आएगी i को skip कर देगा continue और उसके अगर अगर आप प्रिंट करा होगे document.write आई तो यह क्या प्रिंट होगा यह होगा 1234678910 यह जो फाइव था उसको यह कर देगा skip यह काम होता है continue अगर आपको किसी भी particular element को skip करना होता है और उसको छोड़ के आपको आगे बरना होता है ब्रेक में क्या होता है अगर आप एक element को break करोगे तो वहां से लूप जो बाहर निकल जाएगा इसके continue ऐसा नहीं होता continue इस element को यह हटा देगा और बाकी के सारे element को यह execute करा देगा कई बार ऐसे हमारे प्रॉब्लम से आप development करते हो software की तो यह problem आती कहीं बार कि आपको एक element को skip करना होता है आपको एक element को particular element को skip करके आगे बढ़ना पड़ता है तो आपको वहां पर continue का use करते हैं ठीक है तो simple break का use हम करते हैं जब हम हमें loop से बाहर निकलना होता है continue को करते हैं जब हमें किसी के element को skip करके आगे बढ़ना पड़ता है ठीक है तो अब हमनों continue का use कर ले होते हैं तो यह होता break and continue बहुत important पार्ट है किसी के programming के लिए अगर आप programming कर रहे हैं तो उसमें बहुत सारे applications बहुत सारे real world examples आते जहां पे आपको break and continue का use करना पड़ता है ठीक है अब हमनों next part में देखेंगे interactive boxes के बाहरे में जो next lecture में upload करूंगा उसमें मैं आपको यह तीन parts पढ़ा रहा हूंगा alert box prompt box and confirm box इन तीनों के मैं separate video बताऊंगा जो कि हमारा next lecture होगा जहां पर इन तीनों पर प्रोग्राम भी देख रहे होंगा और कहां कहां पर हम देल को use करते हैं जब अगर क्लाइंट से scripting पढ़ रहे हैं MSPT का एजाम दे रहे हैं तो यह जो question है इस पर 110 परसंट एक question तो बनेगा तो आप next video ज़रूर देखना जिसमें तीनों boxes के बारे में पढ़ रहे होंगे मेना purpose यह है कि हम अभी जो भी topic पढ़ रहे हैं क्लाइंट से इस चैनल पर जो भी वीडियो में upload कर रहा हूं यह सारे MSPT oriented वीडियो में मतलब MSPT के लिए जो आपके लिए beneficial हैं जो आने वाले हैं वही सारे topic में आपको यहां पर पढ़ा रहा हूं ठीक है तो यह आपके बहुत important हो तो इस playlist को प्रीज इस फॉलो करो अगर आप MSPT में हो फिल्व सेमस्टर में तो इस playlist को आप जरूर जरूर फॉलो करो और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब करो आने वाली सारी वीडियोज जो हैं आपको इसे चैनल पर मिल रही होंगी तो चैनल को सब् कुल वे